तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि Minimum Viable Product क्या होता है। जब भी आप स्टार्टअप बिजनेस शुरू कर रहे हैं या कोई भी स्टार्टअप जब शुरू कर रहे हैं तो स्टार्टअप के बारे में जब आप रिसर्च कर रहे हैं, पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको सुनने को मिलेगा Minimum Viable Product. अगर आपने लीन स्टार्टअप के बारे में पढ़ा है, जो एरिक रीस का बुक है, वहाँ पे आपको जानने को मिलेगा कि लीन स्टार्टअप वर्ड तो आपने सुना होगा। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Minimum Viable Product क्या होता है और कैसे आप अपने बिजनेस के लिए, स्टार्टअप के लिए कैसे Minimum Viable Product बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले स्वागत है आपका StartupYogis में, जहां पे हम आपको मदद करते हैं आपके स्टार्टअप को सफल बनाने के लिए। आप स्टार्टअप के हर एक कौशल को आप सीख सकते हैं। हमारे चैनल में बहुत सारे वीडियोस है, 300 से भी ज़्यादा वीडियोस है और हम बांग्ला और इंग्लिश में भी हमने शुरू किया है। तो अगर आपको अपने बिजनेस के लिए एक सही फ्री ऑफ कॉस्ट अगर गाइड चाहिए, ताकि वहाँ पर आपको बहुत कुछ गाइडेंस मिलेगा, बहुत सारा वर्कशीट मिलेगा, तो स्क्रीन पर दिए लिंक पर आप जा सकते हैं या इसका लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर आप जाके इसको कलेक्ट कर सकते हैं, ताकि आप अपने बिजनेस आइडिया को या बिजनेस में कहाँ जूझ रहे हैं, मार्केटिंग कोई भी हो सकता है, वहां पे आपको जानने को मिलेगा। बहुत सारे टाइम फ्रेम हमने जो वहां पे वर्कशीट हमने बना के रखा है सिर्फ आपके लिए। तो सबसे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि कोई भी स्टार्टअप हो, कोई भी बिजनेस हो, स्टार्टअप हो, स्टार्टअप मतलब क्या है कि आपने एक चीज को शुरू किया है, स्टार्ट किया है, ठीक है। सो इस जगह पे कोई भी जो बिजनेस होता है, कोई भी एंटिटी जो मार्केट में आती है, वो कोई प्रॉब्लम सॉल्व करती है। किस तरीके से? एक प्रोडक्ट या सर्विस को सेल करके। आप कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस सेल कर रहे हैं, इसलिए ना आप मार्केट में आए हैं। मे बी आप कंसल्टेंसी कर रहे हो, मे बी आप लीगल सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो, मे बी आप कोई लोहे का फ्रेम बना रहे हो, मे बी आप लाइट बोर्ड बना रहे हो जो हम यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे हर एक प्रोडक्ट का एक डेवलपमेंट साइकिल होता है। जब भी आप कोई वेबसाइट बना रहे हैं, वेबसाइट में क्या होता है, पहला वेब पहला जो आपका वर्जन होता है या आइटरेशन होता है वो तो परफेक्ट नहीं होता है, वो सबसे घटिया क्वालिटी का होता है। फिर उसके बाद आप रेगुलरली उसको अपडेट करते रहते हो, करते रहते हो। तो हर एक प्रोडक्ट जो है वो एक प्रोडक्ट साइकिल के माध्यम से, एक प्रोडक्ट साइकिल के जरिए आपका जाता है। तो यहाँ पे आप एक प्रोडक्ट साइकिल तैयार करो, कोई भी प्रोडक्ट आप डेवलप कर रहे हो, आपने अगर वेबसाइट बनाया तो उसका सबसे पहले आप वर्जन चेंज करते रहते हो, प्रोडक्ट बनाया वो भी चेंज करते रहते हो। जब आप लीगल सर्विसेज प्रोवाइड करते हो उसका मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज भी आप चेंज करते रहते हो। तो चलिए बात करते हैं एमवीपी के बारे में। तो एमवीपी क्या है? वो है Minimum Viable Product. उसको सरल भाषा में अगर आप कहते हैं तो वो है least developed product which sells. उसका मतलब यह है कि अगर आप कोई ग्रोसरी स्टोर खोलना चाहते हैं, ऑनलाइन ग्रोसरी स्टोर या फिजिकल ग्रोसरी स्टोर खोलना चाहते हैं, तो पहले ही दिन क्या आपके पास हज़ार आइटम होगा आपके मेन्यू में, आपके ब्रोशर में या आपके कैटलॉग में? पॉसिबल नहीं होता है। अगर आप अडानी अंबानी नहीं है, अगर आपके पास सौ हज़ार करोड़ रुपए का फंडिंग नहीं है, अगर आप दस हज़ार रुपये से शुरू कर रहे हैं, आप हज़ार आइटम कैसे रख सकते हो? तो आप दस आइटम रखोगे जिसके माध्यम से आप अपने कस्टमर को सर्विस दोगे। दस आइटम क्या होगा? दूध होगा, आटा होगा, मैदा होगा, चावल होगा, दाल होगा, यही तो आप बेचोगे, बेसिक नेसेसिटी। उसके बाद आप जितना आपका बिक्री बढ़ेगा, जितना आपका प्रॉफिट बढ़ेगा, आस्ते आस्ते आप उसको उतना बढ़ाओगे। तो यहाँ पे बोलने का मतलब ये हो जाता है कि जो भी स्टार्टअप आप शुरू कर रहे हो, कुछ भी आप अगर बेच रहे हो, so the least develop product that you can go out market में जाके आप उसको बेच सकते हो, उसको कहते हैं MVP, that is minimum viable product, जिसको हम कहते हैं Minimum Viable Product. तो चलिए इसके बेनिफिट्स के बारे में बात करते हैं। जब भी आप एमवीपी तैयार करते हैं, क्योंकि आप सोचोगे कि नहीं मेरे सपने मेरे सपने का प्रोडक्ट है, मेरे आ, मैंने इतने जज्बात मैंने इसमें डाले हुए हैं, इतने इमोशंस मैंने इसमें डाला हुआ है, तो कैसे मैं एक सेमी डेवलप्ड या मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट प्रोडक्ट मैं अपना जो वर्जन है वो क्यों नहीं डालूं। तो यहाँ पे बेनिफिट्स मैं आपको बता दूं, जब आप लीस्ट डेवलप प्रोडक्ट मार्केट में लेके जाते हैं, सबसे बेहतर ये होता है कि ये आप क्विक टू मार्केट हो जाते हैं, आप मार्केट में जल्दी उसको लॉन्च कर सकते हैं। आपको 10 साल वेट नहीं करना पड़ेगा, 5 साल वेट नहीं करना पड़ेगा। मे बी आपने एक साल आपका जो जो आपका रिसर्च साइकिल था या प्रोडक्शन साइकिल था वो कम करके या रिसर्च साइकिल को आपने रिड्यूस करके 2 महीने में करके मार्केट में निकाल दिया, मार्केट से आपको एटलीस्ट रिस्पॉन्स तो मिलना शुरू होगा मिनिमम, मतलब इस तरीके से आपने इसको तैयार किया कि कस्टमर खरीदने के लिए रेडी हो जाए। नेक्स्ट हो जाता है कि सबसे बेस्ट चीज़ है कि अगर आपको बिजनेस चलाना है, आपको रेवेन्यू चाहिए, so it generates revenue for you, और उसी के साथ साथ it builds confidence in your team. जब आप कोई भी स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं, अगर आपका सेल नहीं है, सेल जब होता है तो आपको भी एक कॉन्फिडेंस आता है कि चलो भाई कुछ तो पैसा आ रहा है, और जो आपका टीम मेंबर है उसको भी एक रहता है कि चलो धंधा चलेगा तो मैं यहाँ पे रहूंगा, नहीं तो मैं दूसरा जॉब में भाग जाऊंगा। तो ये चीज़ भी होता है। नेक्स्ट हो जाता है कि जब भी आप कोई प्रोडक्ट तैयार करते हैं, मार्केट में डालते हैं, उसको कस्टमर उसको लेता है, तो आपको कस्टमर का बिहेवियर पता चलता है, कस्टमर की सोच पता चलती है, कस्टमर क्या क्या इश्यूज फेस कर रहा है वो आपको पता चलता है। आप जब प्रोडक्ट साइकिल में घुसते हो या कोई भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट करते हो, आपको लगता होगा कि ये चाहिए होगा, वो चाहिए होगा कस्टमर को, पर इवेंचुअली कस्टमर को वो सब नहीं चाहिए होता, उसको दूसरा ऐसा कुछ चाहिए होता है जो बहुत ही आपके लिए बहुत ही सिंपल चीज़ है, पर कस्टमर के लिए बहुत बड़ा चीज़ होता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको कस्टमर का बिहेवियर समझ में आता है, उसका फीडबैक भी आपको कॉन्टिन्यूसली मिलता रहता है। इससे आप अपने बिजनेस को, प्रोडक्ट को, स्टार्टअप को और आपके अप्रोच जो है उसको इंप्रूव कर सकते हैं। ये सबसे बड़ा एडवांटेज होता है। और उसी के साथ साथ डिसएडवांटेज, हर एक का एडवांटेज और डिसएडवांटेज तो होता ही है। तो डिसएडवांटेज ये हो जाता है क्योंकि आप अपना बेस्ट वर्जन मार्केट में नहीं डाल रहे हैं, तो यहाँ पे आपका इनिशियल जो रिस्पॉन्स है वो आपका नेगेटिव आ सकता है कि उतना अच्छा प्रोडक्ट नहीं है, फिनिशिंग अच्छा नहीं है, क्वालिटी में इतना फीचर्स आपका मिसिंग है, तो वो हो सकता है। नेक्स्ट हो जाता है कि क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट और the service might be compromise. मतलब ये हो जाता है कि अगर आप सोच रहे हैं कि अगर आपने कोई ग्रॉसरी स्टोर खोला, ठीक है, ग्रॉसरी स्टोर में आप सोच रहे थे कि मैं ए ग्रेड का मटेरियल डालूंगा, पर आपके पास पैसा नहीं है, तो आपने बी ग्रेड का मटेरियल डाला। सोचिए कि अगर आपका आशीर्वाद आटा नहीं है या आपका सबसे बेस्ट ब्रांड का आटा नहीं है, आपने लोकल ब्रांड का आटा रखा है, तो फिर कस्टमर तो बोलेगा ना, अरे यार लोकल ब्रांड में ना मज़ा नहीं आता ना, वो आशीर्वाद मिलने से ना बहुत मज़ा आशीर्वाद मिल जाता मुझे। तो इस जगह पर आपका जो प्रोडक्ट क्वालिटी है या आपका जो सर्विस है वो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है, but over a period of time जब आप ये जैसे आप देख पा रहे हैं ना, pros and con, benefits and disadvantages आप अगर कंपेयर करते हैं, यहाँ पे आपके चार है, बहुत सारा मैं आपको बता ही सकता हूँ, पर यहाँ पे दो है। So the benefits are double of the negatives. So यहाँ पे आपका जो बेनिफिट्स है उसका पलड़ा बहुत ही भारी है, बहुत ही भारी भरकम हो जाता है। तो उसी तरीके से आप अपना एमवीपी तैयार कर सकते हो। अभी चल बात करते हैं कि किस तरीके से आप अपना एमवीपी तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले आपको जो समझना पड़ेगा वो जैसे आप देख पा रहे हैं आपको कस्टमर का रिक्वायरमेंट, ऑब्वियसली आप अपना कस्टमर का प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, इसलिए ना आप एमवीपी तैयार कर रहे हैं।
सबसे पहले आप अपना कस्टमर का रिक्वायर समझ रिक्वायरमेंट समझते हैं, उसके पेन पॉइंट को सॉल्व करना है। जब भी आप एमवीपी डेवलप कर रहे हो, आपको एमवीपी ऐसा डेवलप करना है जो आपका कस्टमर आपके हाथों से लेके चला जाएगा, ठीक है। आप वो आपका डिजाइनिंग ये नहीं देखेगा, वो ये नहीं देखेगा कि आपका 10-15 फीचर्स ज़्यादा है या कम है। अगर आप अभी कोरोना का दवाई निकालते हैं, लोग थोड़ी उसका फ़र्क, लोगों को कुछ नहीं फ़र्क पड़ेगा कि वो कहाँ पे बनता है, मेड इन चाइना बनता है या मेड इन थाईलैंड बनता है, वो किस कलर में आता है, उसका पैकेजिंग कितना सुंदर होता है, किसी को कुछ नहीं फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि वो एक प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। उसी के साथ साथ आपको ओवर थिंक नहीं करना, आपको ये नहीं सोचने अरे यार लोग क्या सोचेंगे, मेरा ये शर्मा जी का बेटा क्या बोलेगा, शर्मा जी क्या बोलेंगे, वो सब नहीं सोचना है। आपको सिर्फ मार्केट में जाना है और उस चीज़ को बेचना है। और आपका रिसर्च साइकिल जो है, जो प्रोडक्शन साइकिल जो है वो रिड्यूस होता है। आपको लग रहा था कि बारह महीना लगेगा, वो आपको दो महीने में हो जा रहा है। So it helps you understand customers requirement. आप ऐसे जगह पे अपना टाइम वेस्ट नहीं करोगे जहां पे आपको फोकस नहीं करना चाहिए था। आपको इस जगह फोकस करना है कि जहां पे आपको बिजनेस को ग्रो करने में आपको आसानी और मदद मिलेगी। तो उसी के साथ साथ आशा करता हूं कि आपको पता चल गया होगा कि एमवीपी क्या होता है, कैसे आप अपने बिजनेस के लिए एमवीपी शुरू कर सकते हैं, बिल्ड कर सकते हैं और अपने बिजनेस को अभी आगे लेके जा सकते हैं। अगर आप अपना बिजनेस शुरू कर रहे हैं, अगर आपको मदद चाहिए, जहाँ पे हम StartupYogis में आपको मदद करते हैं, अगर आपको फ्री गाइड चाहिए जो आपके बिजनेस को बढ़ाने में मदद करेगा, तो स्क्रीन पे दिए गए लिंक पे आप जा सकते हैं या आपका डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ रहेगा। फ्री का फ्री ऑफ कॉस्ट है, जाके उसको डाउनलोड कीजिए। उसको एक वर्कशीट होगा, वहां पे आपके लिए कुछ गाइडेंस होंगे जो आपको बहुत मदद करेगा आपके बिजनेस को आगे लेके जाने के लिए। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में हमें बताइए। आपको पता ही होगा, लाइक और सब्सक्राइब तो आपको पता ही है क्या करना है नहीं, आप बहुत स्मार्ट हो इसलिए आप इस चैनल को फॉलो करते हो। Thank you, take care, bye bye. और आपका रेगुलर मैं वीडियोस अपडेट करता रहूंगा। मंगलवार और बृहस्पतिवार आपके लिए वीडियोस आएंगे यूट्यूब पे, तो जुड़े रहिए हमारे साथ StartupYogis पर।